लोकसबा चुनाओं में तीसरी चरण का मतदान प्रगती पर है 12 राज्यू की तिराण में लोकसबा सीटों पर मतदान जारी है इस वीच सुबह 10 बजे तक वोटिंग का हावाला आपको बताते हैं उतर प्रदेश में करीब 12 फीसदी वोट संपन हो चुका है गोवा में 12 फीसदी मतदान अब तक संपन हुआ है पस्चिम मंगाल की बात करें तो 14 परसेंट मतदान वहाँ पर संपन हो चुका है करनाटका की बात करें तो वहाँ 10 फीसदी मतदान मतपेटियों में जवा हो चुका है मद्पृदेश में 14 फीसदी मतदान मतपेटियों में बंद हो चुका है महराष्ट में मतदान की संख्या कम दिखाई दे रही है महज 7 फीसदी मतदान अब तक संपन हुआ है आसाम की बात करें वहाँ पर दस फीजदी मतदान संपन हो चुका है गुजरात में दस फीजदी मतदान संपन हो चुका है और बिहार में भी दस फीजदी वोट अब तक डाले जा चुके हैं चुनाव आयो की नाकडों के अधार के उपर मतदान प्रिक्रिया में शुरुवाती वक्त में सुस्ती देखने को मिली है अलेकिन उमीद यह है कि अधिक से अधिक लोग अब घरों से बाहर निकल कर अपने मतदिकार का इस्तेमाल करेंगे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने आज अपने ग्रेशे त्रहमदावाद पहुंचे और वहां जाकर मतदान करने की अपील किये और इसके साथ साथ अपना वोट डाला इसके साथ साथ केंद्रिये ग्रे मंतरी अमिश्याह ने भी अपने मता धिकार का प्रियोग किया बता दे आपको कि अमिश्याह गांदी नगर लोकसवा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं भारती जनता पार्टी 400 सीटों को जीतने का दावा कर रही है तो दूसरी तरह फिपक्स 150 सीटों पर रोकने का यहाँ पर तमाम प्रियास करता हुँआ नजर आ रहा है आपको बता दे कि लोकसवा चुनाव में जिस तरीके की सरगर्मिया देखने को मिल रही है इन लोकसवा चुनाव में यहाँ भारती जनता पार्टी के लिए कड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है 2019 के मुकाबले देखा जाया तो इस बार मतदान पर्जिशत में कमी देखने को मिल रही है चुनाव आयो के तरफ से कहना है कि आधिक लोगों के बाहर होने की वज़े से मतदान परशंटेज में यहाँ पर कमी देखने को मिली है अब देखने यह होगा कि आखिरकार 2024 के महा संग्राम में सप्ता के सिंगासन पर कौन आसीन होता है फिलहाल इस खबर में इतना ही